आयए बात कर लेते हैं नाइक्सकोलर से नमस्कार सь वागकत है आपका नमस्कार नाम बताईए कहाँ से बात कर लिए है अलर्जी बहुत खुज़ियर होता है क्या एज बताईए काउपी पैन है तो लिख लीजे अलसी लीजे सौ दो सो गिराम खरीद लें और उसको साफ सूफ करके कंकर होते हैं अक्सर थोड़ा सा भून लें बतन में डालके थोड़ा सा भून लें फिर इसको पॉडर बना लें और अधा चमच से एक चमच तक अलसी लें और आधी चुटकी सोड़ा खाने वाला यह चुटकी है इसकी भी आधी चुटकी खाने वाला सोड़ा इसमें मिलाकर रोजाना एक या दो बार खाया करें और गरम पानी पीए इसके बाद दिन में पांच बार गरम पानी पीए तो आपको फाइदा मुम्किन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है संजीव बनारस से हमारे साथ स्वागत है संजीव आपका अधिन नमस्कार अधा इवर हकीम साथ से बात अधा अधाब बताए अधाब संजीव दुएदी बोला हूं है सर मेरी उम्र जो है 42 साल है और अभी हमको मार्च में जो लाग डाउन जो जब सूरू हुए था उसी दौरान मैं किसी हॉस्पीटल में इपनी जो है चेक प्राइ तो मेरा गृप जो है तो मैं फिर रिटर्न हुआ तो मैं बास में एक लाइब है मैंने वहां चेक करा है तो वहां भी सुगर काफी बड़ा हुआ था जो है उसमें 507 ऐसा करके आया तो फिर हमको मतलब मैं काफी घबरा गया जो है तो आयरवेधिक दवा तो सर ले दा हूं लेकिन कुछ हैसा नुस् रोटी ही खाना चाहिए और कुछ आईसे नुस के भी बताएं जो की मतलब अपने को लाब दें ठीक है अच्छा देखिए बहुत अच्छा किया आपने फोन किया और अभी आपकी शुगर पराणी नहीं है तो शायद आपको फाइदा भी हो जाए पूरा अच्छा सबसे ज शुगर वाले को अपनी डाइट आधी लेनी चाहिए अगर चार रोटी की खुराक है दो रोटी खाया करें और जिनको डाइबटीज होती है उनकी खाने के बाद की डाइबटीज तकरीबन दुगनी या उससे भी जादा हो जाती है दवा लेने के बावजूद भी तो उसस उससे मत घबराएए जो खाने के दो गँंटे बाद की शुगर है तो वो दो सो कुछ हो जाती होगी आपकी दौसो भाई सो तो उससे मत घबराएए आपकी खाली पेट की शुगर जो सुबा आप करते हैं बारा गँंटे में तो वो कंटॉल रहनी चाहिए और नस्यभी है आप जो दवा लेते हैं वो भी लें और जैतून का सिरका आता है जैतून का सिरका ये दिन में और रात में दो बार भी ले सकते हैं बहुत जादा हो तो दो बार लें नहीं तो एक ही बार काफी है दो तीन चम्मज एक गिलास पानी में मिलाकर रात को लेकर सोया करें और अपन सेथ के साथ गुजार सकते हैं कंटॉल रहे गी आपकी शुगर मुझे ऐसी उम्मीद है नेक्स्ट कॉलर है रेनु राजिस्थान से हमारे साथ सबागत है रेनु आपका जी नमस्कार जी आधा जी आधा अलो बताये आपकी अवाज हम तक आ रही है आप सवाल की जी अपने ब बेट तो बढ़ता जा रहा है बेट उसका कम करने के लिए कुछ पताई आप एज कितनी है बच्ची की और बेट कितना है बेट तो आगी मैंने तौला नहीं है पर फिर भी 55 के आप पास है एज एज 17 साल वैसे तो बहुत जादा नहीं है 17 साल में फिर भी अब कम करना चाहते हैं तो एनिमल फैट बंद कराएं पांच गिलाज गरम पानी पलाएं रोजाना एक गुंटा पैदल चलने हो करें तो बगएर दवा के भी आप बच्ची तद्रूस रह सकती है और वेट कंट्रॉल रह स देखता है और दवा भी अगर चाहिए तो घरे ले नुस्खा है बड़ा अच्छा हम देखिए आदा चम्मच जीरा एक चम्मच धनिया एक चम्मच सौट इसको आप दो गिलास पानी में उबालें और इतना उबालें कि एक गिलास ले जाए तो पिर ये बच्ची एक गिला का है वो रखे और शाम को भी इसी को उबाल के पिए तो भी वजन कम होना मुम्किन है चलिए अगली कॉलर से बात कर लेते हैं सुशील है पटियाला से हमारे साथ स्वागत है सुशील आपका अदा बर्जे हकीम साथ जिनाव मेरी उमर है अटालिस साल है तो मुझे शुरी रुकम जोरी हो रही है अच्छा कुछ और कहना चाहते हैं तो बता दीजे बाद जिनाव यही जो आप समझे रहे हैं एक नस्खा बता दू जो मर्द हजरात चालिस के बात की एज़ में पहु और मर्दाना कमदोरी एक दो बार होती है उसके लिए बहुत अच्छा नस्खा है आप लिख लें देखिए अस्वागंदा पचास किराम और हल्दी पचास किराम अलसी पचास किराम और इसमें मिलाईए सो किराम गौन मौरिंगा गौन मौरिंगा तरह मुश्किल से मिलेगा और नकली भी मिलता है गौन मौरिंगा असली लेना बाकी तो चीज़ों की आपको पहचान है पाउडर बनाएं और एक एक गिराम दिन में दो बार खाने के बाद ले सकते हैं आपकी जो कमजोरियां है जिस्मान और मर्दानी उनका वापस आना मुम्किन है जी इनके लिए कोई मेडिसिन अगर मेडिसिन के रूप में कुछ लेना चाहें तो हुसन सुलेमानी कैपसूल आता है हुसन सुलेमानी तो वो ले सकते हैं आपको वो भी यही काम करेगा जी नेक्स्ट कॉलर है सुरेंदर हमारे मेरे जो है तरियो भाई गुठने में और ये एज में जो है बाई बाजू में और बाई जरी मबाई साइड में जे है एक शिर्टक दरद रहता था बटा आई उ बताईए अपने एज बताईए एज मेरी सेंधर साल है और कितने दिन हो गए इस दर्द को यह कमस्रम साल हो गए इस चाहिए अच्छा देखिए एक नस्खा लिख लीजिए आप और वो आप खाईए और आपके यह सारे दर्द का ठीक होना मुम्किन है मेहनत ना करें इलाज के दोरान ज्यादा और धनिया, सौफ, अलसी, धनिया, सौफ, अलसी, हल्दी और गौनसिया यह पांच चीज़े हैं सो सो गिराम लेकर पाउडर बनाएं और एक गिराम सुबा एक गिराम शाम खाना शुरू करें यह मेटेरियल खतम होते होते आपका ठीक होना मुम्किन है इसी के साथ अगले कॉलर है पर्मानंद पलवल से हमारे साथ स्वागत है आपका टीवी का वॉल्यूम सबसे पहले कम कीजिए वरना आपकी आवाज जो है वो हम तक नहीं पहुँच पाएगी बताईए क्या जानना चाहती है मुझे अलर्जी है आलर्जी आपको कहां पर कहां पर पुरी बॉड़ी में इनकी अलर्जी है किस सूरत में होती है खुजली होती है चाले आते हैं खुजली होती है ठीक है अलर्जी का अच्छा इलाज है आप खुद कर सकते हैं अपने किचन से और आपकी किचन में जो अलसी होती है वो सौ दोसो ग्राम अगर नहीं हो तो बजार से खरीद लें हलका सा भून के पाउडर बना लें और एक चम्मच अलसी और आधी चुटकी खाने वाला सोडा मिला कर दिन में एक बार या दू बार चंद रोज आप खाएंगे तो आपको फाइदा होना मुम्किन है चलिए ने एक स्कॉलर है राजकुमार मेरट से हमारे साथ स्वागत है आपका जी प्रश्न कीजी अपना ठाइराड की दब आचे ठाइराड ठाइराड हो आपको क्या उम्र है कप कप से है कौन सी गोली लेते है कितने पाउर की अब तो पिछे ठाइराड की से प्रोगी करने परिये एज बता दीजे अपने एज पचाज़ को आपको एक ऐसा नस्खा बता दूँ कि आपका थाइराड को फाइदा हो जाए लेकिन आपको फालो करना होगा अपने डॉक्टर को भी और मेरे नस्खे को भी अपने डॉक्टर की बताएवी दवाई आप खाते रहें जिसे वो बताएग और हर महीने आपको फिर टैस भी कराना है थायराड का ताके आपको फूए पदा चले कि आपको हर महीने कितना फाइदा हो रहा है धनिया आमला मेथी धनिया 300 ग्राम आमला 100 ग्राम मेथी 100 ग्राम फिर बता देता हूँ बहुत लोग सुन रहे होंगे अच्छा इलाज माना जा सकता है इसको धनिया 300 ग्राम मेथी 100 ग्राम आमला 100 ग्राम और गौन मौरिंगा 100 ग्राम ये सारी चीज़ें लेकर आप पाउडर बना लें और एक चम्मश सुबा एक चम्मश शाम पानी के साथ ताजा पानी ये गरम पानी लेंगे तो बहुत अच्छा है इसको आप दिन में दो बार ले सकते हैं उस गोली के साथ भी जो आपको थायराइट की डॉक्टर दे रहे हैं और आपको अच्छा लगेगा कि हर महीने आपका थायराइट कम होने लगा और आपके डॉक्टर खुद आपकी गोली की प्रोटेंसी कम करते करते चुड़ा देंगे और ये जो मैटेरिल मैंने बताया है ये खतम होते होते मुम्किन है आप ठीक हो जाएं चलिए आप ठीक और बहतर जरूर हो जाएंगे ये घरेलू उपचार बस आप अपना जरूर लीजेगा इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर जुड़ गए हैं उनसे बात कर लेते हैं हमारे साथ आशा हैं दिल्ली से स्वागत है आशा आपका नमस्कार जी जी आदाव आशा जी कैसी हैं आप अच्छा कहां दर्द है कितनी उमर है आपकी पूरी नस नस में अडियों में कमजोरी बजन बढ़ा हो है महुत दर्द होता है मेरे सर्वाइकल भी है ठीक है आपके पास पैन कमपी है पैन कमपी तो नहीं आप बता दो और यह से मैं पड़ी ही तो नहीं अच्छा ठीक है दो कि पे आप लिख लिख लिए हैं लिखवा लिजी बड़ा अच्छा नस्खा है और 40 साथ से आप तकलीफ में मुझे उम्मीद है कि आप तिन चार महीने में आपको फायदा मुम्किन है लेकिन दो तीन बातें आपको करनी है एक तो वेस्टन टॉयलेट का इस्तमाल करना जो कुर्सी वाला होता है घर में नहीं हो तो दवा से पहले वो लगवाले है ये बहुत जरूरी है फिर एकसरसाइज बताऊँगा एक और एक दवा बताऊँगा एकसरसाइज ये है ऐसे सीधा बैठे है मेरी तरह और ये आपको ऐसे जितना भी आपको मुम्किन हो दो-चार मिनिट रोजाना करना ही है और देखिये ये ऐसे बहुत आसान नहीं है मैं आसाने से कर रहा हूं आपको नहीं होगा तो ये करने के कोशिश करिए एक ए ऐसे पूरी तरह यहां ली आईए इसको यहां ली आईए ठोटी को अपनी और ये भी दो चार मिनट करिए इस ये तो आपके सर्वाइकल का इलाज है और दस दिन में एक अच्छा रिजल्ट आ आहिसका आप यकिन करें ऐक्सराइज करें और एक गौन आता है गौन सिया गौन सिया ले लीजे असली लेना गौन सिया यानि काला गौन गौन सिया सौ दो सो ग्राम करीद लें और रोज इसको पॉडर बना ले दो चुटकी सुबा दो चुटकी शाम खाएं खाने के बाद और आट-दस दिन के बाद रिजल्ट आएगा इसका और ये सोदो सो ग्राम खतम होते होते आपको फाइदा होना मुम्किन है रोग मुक तो होना चाहते हैं सबसे बड़ी बाद दर्श को देखे आप अकेले नहीं आपका पूरा परिवार सफर करता है ये बात आप लोग बहुत भली भाती जानते हैं आपको कोई रोग हो जाए चोटा सा आपको लगता है कि थोड़ी बहुत मेडिसिन ले लेते हैं और हमारा रोग जो है वो खत्म हो जाएगा लेकिन एक रोग के खत्म करने के चक्कर में आप लोग कितने सारी परेशानियों का सामना करते हैं यानि आपको एक रोग नहीं लगतार कुछ ना कुछ होता रहता है फिर आप उसी रोग के सहारे अपना पूरा जीवन यापन करते हैं और फिर आप ठक जाते हैं आप लोग दूसरे पर निर्फर हो जाते हैं ऐसा क्यों करना जब आपके पास एक सठीक उपचार है घरेलू उपचार जो आपके हर एक रोग को जड़ से खत्म कर सकता है लेकिन उसके लिए आप लोगों को नुसके जानने की जरूरत है और वो नुसके आप लोगों को कौन बताते हैं हकीम सहाब तो फोन उठाइए नमर्स पर कॉल कीजिए जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पर लगतार दिखाये जा रही है